आज मैं बना रही हूँ Chilli Chicken. टेस्टी लाजवाब रेसिपी है और बनाने में बहुत ही कम समय लगता है और इसका जो स्वाद है ना एकदम मार्केट जैसा है। जिस तरीके से आप रेस्टोरेंट्स वगैरह में ख़रीद कर खाते हैं ना, बिल्कुल वही स्वाद वाला Chilli Chicken आप घर पर बना सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से। तो आइए बनाते हैं इसे। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं। तो आइए बनाते हैं Chilli Chicken. Chilli chicken बनाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ बोनलेस Chicken. ये है 500 ग्राम यानी कि आधा किलो। आप चाहें तो हड्डी वाला Chicken भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे क्या करना है ना, सबसे पहले तो आप पानी से अच्छी तरह साफ़ कर लें। अब इसे मैरिनेट कर लेते हैं। तो मैरिनेट करने के लिए मैं डाल रही हूँ इसमें आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, वन फोर्थ छोटा चम्मच से थोड़ा सा कम इसमें मीठा सोडा डाल दें। इसको डालने से क्या है ना, एकदम सॉफ्ट और जूसी बनता है। दो चम्मच इसमें Corn flour डाल दें, एक से डेढ़ चम्मच मैदा डाल दें। ज़्यादा नहीं डालना है, पहले आप इतना ही डालें, उसके बाद मिक्स करने के बाद ज़रूरत लगेगा तो और डाल लेंगे। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर या आप स्वाद के अनुसार डाल दें। एक चम्मच इसमें Chilli sauce डाल दें। नमक डाल दें आधा छोटा चम्मच या आप स्वाद के अनुसार डाल दें। वीडियो में जितना बताया गया है आप उतना ही डालते हैं तो एकदम परफेक्ट बनेगा। अगर इसमें कोई चीज़ कम या ज़्यादा करना है तो आप कर सकते हैं। बस इन सारी चीज़ों को ना अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें Corn flour कम लग रहा है तो मैं दो चम्मच Corn flour और डाल दी हूँ। बस इसे भी डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अब आप चाहें तो इसे 10 से 15 मिनट के लिए ना मैरिनेट करके छोड़ दें। उससे क्या है, ये और ज़्यादा टेस्टी बनेगा। लेकिन आप चाहें तो इसे तुरंत ही फ्राई कर सकते हैं। तो बस 10 से 15 मिनट के लिए मैं इसे रख रही हूँ। अभी 15 मिनट हो चुके हैं तो इसे फ्राई कर लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया, आप तुरंत भी फ्राई कर सकते हैं। फ्राई करना है इसे लो से मीडियम फ्लेम पर, तेज़ आंच पर नहीं फ्राई करना है। लो से मीडियम फ्लेम पर फ्राई करें और इसे तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये जो Chicken है अच्छी तरह सॉफ्ट नहीं हो जाता है। इसलिए जो गैस का फ्लेम है ना वो कम रखें और थोड़ी-थोड़ी देर पर इसे चलाते रहें।
Chicken क्या है ना, बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है, इसको बहुत ज़्यादा देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो अभी क्या है, ये बहुत ही अच्छी तरह फ्राई भी हो गया है और सॉफ्ट भी हो गया है। तो अब इसे बाहर निकाल लेते हैं और बाकी का जो भी Chicken हमने मैरिनेट करके रखा है ना, उसे भी फ्राई कर लेते हैं। ध्यान रहे गैस का फ्लेम लो से मीडियम के बीच में रखें। देखिए अब ये वाला बैच भी अच्छी तरह फ्राई हो चुका है, तो इसे भी बाहर निकाल लें। अब उसी पैन को गरम कर लेंगे। इसमें से मैंने तेल कम कर दिया है और तीन से चार चम्मच तेल इसमें छोड़ दिया है, बाकी का तेल मैंने हटा दिया है। अब इसमें एक चम्मच बारीक किया हुआ लहसुन, एक छोटा चम्मच अदरक और दो से तीन हरी मिर्चें डाल दें। हरी मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बहुत लोगों को कम तीखा पसंद होता है तो उसमें क्या है, आप हरी मिर्च का इस्तेमाल कम करें। हल्का सा इसे चला लेंगे। इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इसे लाल करने की ज़रूरत है। अभी मैंने गैस का फ्लेम हाई पर रखा है। अब इसमें एक शिमला मिर्च और एक मीडियम साइज़ का प्याज इस तरीके से टुकड़े में, बड़े टुकड़े में हमने काटना है। जिस तरीके से शिमला मिर्च काटा है ना, बस उसी तरीके से प्याज को भी काटना है। तो एक शिमला मिर्च और एक प्याज का इस्तेमाल किया है मैंने। इसे भी डालकर हम चला लेंगे हाई फ्लेम पर कुछ देर के लिए। अभी क्या है ना, चीज़ों को पकाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इसे हमें ब्राउन करना है, सुनहरा करना है, कुछ भी नहीं करना है। बस चीज़ों को डालते जाएं और चलाते जाएं। आधा छोटा चम्मच इसमें नमक डाल दिया है मैंने। एक बार इसे मिक्स कर लेते हैं। देखिए एक से दो मिनट मैंने इसे चला लिया था हाई फ्लेम पर। अब इसमें दो चम्मच Chilli sauce, दो चम्मच के करीब इसमें Green chilli sauce डाल दें। आप चाहें तो Green chilli sauce ना अवॉइड भी कर सकते हैं, सिर्फ रेड Chilli sauce से भी ये रेसिपी बनाई जा सकती है। Tomato ketchup डालना है एक चम्मच, आधा चम्मच इसमें Kashmiri लाल मिर्च पाउडर डाल दें। ये डाला है मैंने कलर के लिए। आधा छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्च का पाउडर, ये तीखेपन के लिए है, आप चाहें तो इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। और जो हमने Chicken को फ्राई करके रखा है ना, उसे डालकर हल्का सा मिक्स कर लें। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक से डेढ़ चम्मच Soy sauce. एक से डेढ़ कप इसमें पानी डाल दें।
अब इसमें क्या है ना, इसकी कंसिस्टेंसी को थिक करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ दो चम्मच Corn flour और दो चम्मच पानी। इन दोनों चीज़ों को ना अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसमें डाल दें और एक बार अच्छी तरह चला लें। अब क्या है ना, इसे हमने पकाना नहीं है, बस पाँच मिनट ना धीमी आंच पर हम छोड़ देंगे इसे। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी वाला पसंद है तो इसमें आप पानी की मात्रा बढ़ा सकते हैं। बस थोड़ा सा टेस्ट कर लें। अगर किसी चीज़ की आपको कमी लगती है तो आप उसमें ऐड कर सकते हैं। बस टेस्ट करने के बाद ना इसमें थोड़ा सा नमक जो है कम लग रहा था तो मैंने इसमें आधा छोटा चम्मच नमक और डाल दिया है और इसी के साथ एक चम्मच इसमें White vinegar डाल दें। बस इसे डालकर मिक्स करें। पाँच मिनट धीमी आंच पर पकने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे गरम-गरम सर्व करें। इसे आप फ्राइड राइस के साथ, नूडल्स के साथ भी सर्व कर सकते हैं या एज इट इज़ इसी तरीके से खा सकते हैं। खाने में तो टेस्टी लगता ही है और देखा आपने बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेसिपी है। तो कैसी लगी आज की रेसिपी? पसंद आई हो तो लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.